ये कहानी एक अमीर घमंडी औरत की उपर आधारित है जो अपने नौकर के साथ एक सुंसान आइलेंड पर फस जाती है अब उन दोनों के बीच में वहाँ पर क्या-क्या होता है ये हम आज की इस एक्स्पिलेनेशन में देखने वाले हैं फिल्म का नाम में स्वेट अवे और ये फिल्म 2002 में रिलीज हुई थी मूवी की शुरुवात में मंबर नाम के एक औरत को देखते हैं ज्योंकि बहुत चदा घमंडी होती है अमबर को अपने हस्बेंड की दौलत पर बहुत गमंड था उसे इतना गमंड था कि वो अपने सामने वाले इंसान को कुछ भी नहीं समझती थी एक दिन अमबर अपने हस्बेंड और दो कपल्स के साथ अपने प्राविट प्लेन पर बैठकर क्रूस शिप पर जाने के लिए रवाना हो जाती है ये क्रूस इटली से ग्रीक तक जाने वाली थी वहाँ पहुचकर क्रूस शिप का कैप्टन बावरची और एक नौकर उनका वैलकम करते हैं पर अमबर तो अपने ही घमन में थी इसलिए वो उन पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं देती शिप पर उनके साथ एक छोड़ा शितरी नाम का नौकर भी होता है जो अमबर को उसका कमरा दिखाता है फिर अमबर उससे पूछती है कि शिप में जिम नहीं है क्या तो इस पर छोड़ा शितरी उसे एक साइकल ला कर देता है वो बोलता है कि आप इस पर पैडल मारना और आपकी एकसरसाइस हो जाएगी अब इस बात से अमबर बहुत ज़दा गुसा हो जाती है और वो छोड़ा शितरी को डाटने लगती है अब बेचाला छोड़ा शितरी और क्या ही कर सकता था उससे इस काम के पैसे मिल रहे थे इसलिए वो चुपचाब उसकी डाट सहा लेता है पर छोड़ा शितरी के दिल में अमबर के खिलाब बतले की आग उठ रही थी और वो बस अमबर से बतला लेने के बारे में ही सोच रहा था अगली सुब़े अमबर अपने हस्बें एंटोनियो के साथ ब्रेकफस्स कर रही होती है पर तब ही वो छोड़ा शितरी को अपने पास बुलाती है और उसे बोलती है कि ये ब्रेकफस्स बहुत ज़़ा ठंडा है जाओ इसे तुम जल्दी से गरम करके लाओ पर उसी वक्त छोड़ा शितरी को बहुत गुसा आ जाता है और वो गुस्से में सारा ब्रेकफस्स अंबर के सिर पर ही पलड़ देता है इस पर अंबर उसके उपर चिल्लाने लगती है पर तब ही चोड़ा शितरी उसे उठा कर समुद्र में फैक देता है लेकिन तब ही एक चुटकी बचती है और हमको बता चलता है कि चोड़ा चतरी बस दिन में सपने देख रहा था फिर वो ब्रेकफस्स को उठा कर उसे गरम करने के लिए अंदर ले जाता है अंदर किचन में जाकर वो अपने दोस्तों को बताता है कि अंबर बहुत ज़्यदा घमंडी है और बार-बार मेरे उपर हुकम चलाती है इस पर उसका दोस्कुसेडू मल उसे बोलता है कि तुम ये गरम ब्रेकफस्स अपने साथ ले जाओ इसमें हम सभी ने अपने अपनी प्यार की निशानी डाली है और इसे खाकर उसे बहुत ज़्यदा अच्छा लगेगा फिर शिपका कैप्टन खूद उस ब्रेकफस्स को लेकर अंबर के पास जाता है जिसको खाकर अंबर शान्त हो जाती है एक राच छोड़ा चत्री मचली पकड़कर किच्छन की तरफ जा रहा होता है तब ही वहाँ पर अंबर आ जाती है और उस पर डोरे डालने की कोशिश करती है इसलिए वो अंबर को इग्नोर करके वहाँ से चला जाता है अगली सुबह अंबर के पिछवड़े में चुल मचती है और उसे फिशिंग करने का मन करने लगता है अंबर चोड़ा चत्री को बोलती है कि उसके लिए एक छोटी बोट का अरेंज करो पर इस पर चोड़ा चत्री उसे समझाने की कोशिश करता है कि मौसम का कोई भरोसा नहीं है और कभी भी याँ पर तूफाना सकता है पर अंबर के बिच्वड में सुवर का खड़ा बाल था और उसे ठाल लिया था कि वो फिशिंग करके ही रहेगी उन दोनों को वेट करते हुए दो दिन भीच जाते हैं पर वहाँ पर कोई नहीं आता अंबर परेशान होकर मदद के लिए जो जो से चिलाने लगती है और उसकी मदद करने वाला भी वहाँ पर कोई नहीं होता तभी अंबर की नजर बोट पर रखी हुई एक बंदूग पर पढ़ती है फिर छोड़ा चत्री उपर चड़कर उस जगे का पता लगाने की कोशिश करता है पर कफी डूढने पर भी उसे वहाँ पर कुछ नहीं मिलता और उसे ये पता चलता है कि ये एक सुनसान आइलेंड है जहां पर सिर्फ वो दोनों ही हैं दूसी तरफ अंबर को छोड़ा चत्री पर बहुत गुसा आ रहा होता है और वो उसको बोलती है कि सिर्फ तुमारी वज़े से हम यहाँ पर फसे हैं एक बार अगर मैं अपने घर पहुँच गई तो मैं अपने लॉयर को बोलकर तुम पर केस कर दूँगी अब छोड़ा चत्री को पिस बस से गुसा आ जाता है और वो अंबर को बोलता है कि तुम्हें जो उखाडना है उखाड लो और यह बोलकर वो वहाँ से चला जाता है फिर वो भी उस आइलेंड पर खाना ढूटने की कोशिश करती है पर उसे वहाँ कुछ नहीं मिलता इसके बाद वो छोड़ा चत्री के बस साकर उसे कुछ मचलिया मांगती है पर छोड़ा चत्री उसे मना कर देता है फिर अंबर उसको बोलती है कि तुम मेरे लिए मचलिया पकड़ कर ले आओ और इसके बादे तुम्हें जितने भी पैसे चाहिए वो समय तुम्हें तुम्हें दे दूंगी अंबर करती थी दरसल चोड़ा चत्री अंबर को सबक सिखा रहा था क्योंकि अंबर ने क्रूज शिप पर उसके साथ बहुत अत्याचार किये थे अब अंबर की बिच्छा दूरी रह गई थी इसलिए वो बास सिर्फ घपागब के बारे में ही सूसती रहती है और फिर एगली सुबह वो चोड़ा चत्री के पास जाती है और उसे बोलती है कि प्लिस तुम अपनी चत्री मेरे अंदर खोल दो अब चोड़ा चत्री भी अंबर की रिक्वेस्स माल लेता है और फिर वो उसे अपने घर के अंदर ले जाता है और इसी के साथ वो लोग पूरी रात पलंग तोड़गा पागब करते हैं अब ऐसे एक उस दिन बीच जाते हैं और एक दिन पलंग तोड़ने के बाद अंबर चोड़ा चत्री को बोलती कि वो उसे प्यार कने लगी है ये सुनका चोड़ा चत्री चौक जाता है और वो अंबर को बोलता है अगर हम इस साइलेंट पर फसे नहीं होते तो तुम मुझे ऐसा कभी नहीं बोलती वो उसे ये भी बोलता है कि क्या, तुम्हें याद है कि तुम्ने शिपर मेरे साथ कैसा बिहेव किया था इस पर अंबर उसे बोलती है, कि उस टम मेरा मूर काफी खराब था क्योंकि मेरा पती मुझे संतुष नहीं कर पता था पर जब मैंने तुमारे साथ पलंग तोड़ा है तो मुझे ऐसास हुआ है कि छोड़ा शत्री की छत्री में मेरे पती से ज़्यादा दम है। पर हम सारी जिंदी की सुंसान आइलेंड पर नहीं रह सकते हैं। पर अंबर को फोन करता है और अंबर उसे बोलती है कि तुम बस मुझे ये बता दो कि कब चलना है। पता चल जाता है। इसके बाद वो बिना सामे गवाए अंबर को अपने साथ एक हैलिकॉप्टर में ले जाता है। और उस लेटर को वो छोड़ा चत्री को देने के लिए बोलता है। फिर जब छोड़ा चत्री उस लेटर को पढ़ता है तो उसमें लिखा होता है कि मैं तुमसे प्यार नहीं करती और जो कुछ भी हमारे बीचुस आइलेंड पर हुआ वो बस एक गलती थी। दरसल ये लेटर अंबर की तरफ से उसके हस्बेंट ने लिखा था तक कि छोड़ा चत्री उसको पढ़कर अंबर को भूल जाए। ये पढ़ते ही छोड़ा चत्री भागते वें अंबर के पास जाता है और देखता है कि वो हेलिकॉप्टर से जा रही है। तब ही छोड़ा चत्री अपने उस रिंग को अंबर की तरफ हैकता है और वो रिंग सीधा जाकर समुंतर में गिर जाती है। आप छोड़ा शत्री को लगता है कि अंबर ने उसे धोका दिया है और अंबर को भी ये लग रहा होता है कि छोड़ा शत्री ने उसे धोका दिया है और उसने उसके लिए कोई भी लैटर नहीं जोड़ा और इसी अधूरी प्रेम कहानी के साथ ये फिल्म यहीं खत्म हो जाए झाल झाल